जय हिंद एंड हेलो गाइस, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel GyanDev host में। और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं UPSSSC assistant accountant and auditor भर्ती 2024 ऑनलाइन फॉर्म के बारे में कि कैसे आपको इस भर्ती का फॉर्म फिलअप करना है। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए, यहाँ पर आपको स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी दी जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। गाइज, अभी जो आप वीडियो में देख सकते हैं हमारी ऑफिशियल साइट jobsgyan.in है, इसका लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दिया है। जैसे ही आप लिंक ओपन करेंगे आपके सामने इस भर्ती की जानकारी आएगी, जहां पर जानने को मिलेगा कि ये भर्ती आपकी ऑडिटर एंड असिस्टेंट अकाउंटेंट की पोस्ट पर निकाली है, जिसमें कि कैंडिडेट ऑल इंडिया से अप्लाई कर पाएंगे, पर वो तभी कर पाएंगे जब आपने पीईटी 2023 क्वालिफाई किया हो। एंड यहाँ पर इसमें सभी कैटेगरी कैंडिडेट को अप्लाई करने के लिए 25 रुपये फीस पे करनी है। फॉर्म आप लोग 20 फरवरी 2024 से लेकर के 11 मार्च 2024 तक भर पाएंगे। कौन सी पोस्ट के लिए कितनी वैकेंसी किस कैटेगरी में है वो आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं इस टेबल में, और अप्लाई करने के लिए क्या क्वालिफिकेशन चाहिए वो भी आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। ये सभी जानकारी चेक करने के बाद में आपको यहाँ पर गाइस इंपॉर्टेंट लिंक के सेक्शन में आना है और अप्लाई ऑनलाइन लिंक ओपन करना है। अगर आप यहाँ पर होम पेज पर आते हैं डायरेक्टली तो आपको नोटिफिकेशन एडवर्टाइजमेंट के सेक्शन में क्लिक करके यहाँ पर ये जो पोस्ट है वो देखने को मिल जाएगी। अब आपको यहाँ पर अप्लाई के ऊपर क्लिक करना है। अप्लाई पर क्लिक करने के बाद में आपके सामने यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस आएंगे, इन सभी को चेक करने के बाद आप सबमिट एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करेंगे। एंड then guys आप यहाँ पर इन सभी को चेक करेंगे और फिर आपको यहाँ पर टिक करना है। इसके बाद आपको I agree के ऊपर क्लिक करना है। I agree के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने ऑप्शन है पीईटी का, आप किस माध्यम से इसमें लॉगिन होना चाहते हैं, थ्रू पीईटी पर्सनल डिटेल या फिर थ्रू ओटीपी। पीईटी यहाँ पर आपको क्वालिफाई होना जरूरी है, इसलिए यहाँ पर ये ऑप्शन आपके सामने है। तो मैं यहाँ पर थ्रू पर्सनल डिटेल सेलेक्ट करता हूँ। अब आपको यहाँ पर पीईटी 2023 का रजिस्टर नंबर देना है। फिर यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ आपने पीईटी के अंदर क्या भरी थी वो डेट ऑफ बर्थ आपको सेलेक्ट करनी है। जेंडर आपका क्या है, मेल फीमेल, वो आप सेलेक्ट कर लेंगे। Are you domicile of UP, यानी कि क्या आप यूपी के निवासी है, अगर हाँ तो यस करिएगा। और उसके बाद में जो आपकी कास्ट कैटेगरी है वो आपको सेलेक्ट करनी है। एंड then ये वेरिफिकेशन कोड डालेंगे और क्लिक here to proceed इसके ऊपर क्लिक करेंगे। अब आपके सामने यहाँ पर आपकी पीईटी की जानकारी आएगी जो कि आपको ऊपर की तरफ चेक कर लेनी है। और उसके बाद में आपके सामने एक ऑप्शन आएगा additional age relaxation other than above reason, तो आप यहाँ पर इसमें यस करेंगे। और यस करने के बाद में आपको यहाँ पर कुछ ऑप्शन देखने को मिलेंगे, गवर्नमेंट ऑर्डर या फिर कोर्ट ऑर्डर, इसके अलावा सेवा नियमावली या फिर एनी अदर। मैं आपको गाइज बता दूं कि ये जो छूट मिलेगी आपको आयु सीमा के अंदर वो आपको वैसे भी मिलेगी अगर आप इसमें नो भी करते हैं, क्योंकि गाइज ये आयु सीमा के अंदर जो छूट मिलती है गवर्नमेंट रूल्स के अकॉर्डिंग SC ST candidate को 5 साल की और ओबीसी को 3 साल की। उसके अतिरिक्त अगर आपको इनमें से किसी ऑर्डर के तहत छूट चाहिए जो कि आप क्लेम कर रहे हैं तभी आप यहाँ पर यस करेंगे, नहीं तो आपको नो करना है। यानी कि मैं आपको फिर से बता दूं कि अगर आप SC ST OBC है और आप ओवरेज हो चुके हैं तो जो आपको छूट मिलती है SC ST candidate को 5 साल की और ओबीसी को 3 साल की, वो आपको तब भी मिलेगी जब आप इसमें नो रहने देंगे। तो आपको चिंता की करने की कोई भी बात नहीं है।
अब आप यहाँ पर 10th 12th की जानकारी वेरीफाई करेंगे। इसके बाद में आता है आपके सामने details of additional qualification for the post assistant accountant general special recruitment auditor. तो आपको यहाँ पर पहले नंबर पर देखने को मिल रहा है कि bachelor degree in commerce from a university established by law in India और a post graduate diploma in accountancy. तो आप यहाँ पर यस कर दीजिए क्योंकि आपके पास ये क्वालिफिकेशन होनी चाहिए इसमें अप्लाई करने के लिए। इसके बाद में गाइज आपको यहाँ पर दिया है बोर्ड इंस्टीट्यूट यूनिवर्सिटी, तो आपने कहाँ से क्वालिफिकेशन पास किया उसका नाम आपको यहाँ पर एंटर करना है। एंड then किस ईयर के अंदर आपने पास की है वो ईयर भी आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। और इसके बाद में आपको आपका सर्टिफिकेट नंबर देना है या फिर आपको फाइनल ईयर का रोल नंबर देना है। और इसके अलावा आपको सर्टिफिकेट के इशू डेट यहाँ पर देनी होगी। एंड then फिर किसके अंदर आपके नंबर है वो आपको बताना है, परसेंटेज या फिर ग्रेड। अगर परसेंटेज तो आपको बताना है कि कितने नंबर आपको आए थे और कितने में से आए थे वो आप यहाँ पर टोटल मार्क्स के अंदर एंटर करेंगे। मैंने यहाँ पर डेमो के लिए नंबर फिल करके आपको दिखाए, आप आपके रियल नंबर भरेंगे। फिर है 2.0 level diploma in computer operation, तो आप यहाँ पर इसमें यस करिए और यहाँ पर बताइए कि आपने किस इंस्टीट्यूट से ये पास किया है, किस साल के अंदर पास किया है, सर्टिफिकेट या फिर रोल नंबर क्या है, इशू डेट क्या है और उसके बाद में वेरिफिकेशन कोड डालिएगा और सबमिट पर क्लिक कीजिएगा। Now guys आपने जो भी जानकारी भरी है अभी तक के वो जानकारी आपके सामने है। आप इन सभी जानकारी को चेक करने के बाद में यहाँ पर क्लिक है to proceed for photo and signature, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। एंड then यहाँ पर आपका जो फोटो है और जो साइन है वो यहाँ पर दिया है जो कि आपने पीटी के अंदर अपलोड किया था। आप यहाँ पर फोटो एंड आपके साइन के अंदर कोई चेंजेस नहीं कर सकते। अगर आपको इसके अंदर कोई चेंजेस करना है तो आप जब पीटी का फॉर्म भरते तभी आपको वो करना होता है। अब आप यहाँ पर सिंपली कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। अब गाइज यहाँ पर आपको आपकी अन्य इन्फॉर्मेशन देनी है जिसमें कि आपसे यहाँ पर जो डिटेल मांगी है वह एज प्रूफ, जिसमें कि आप आपका 10th का सर्टिफिकेट की जानकारी भी दे सकते हैं एंड आप यहाँ पर जो आपका जन्म प्रमाण पत्र है उसकी जानकारी भी दे सकते हैं। ये आपको देना अनिवार्य है। इसके अलावा गाइज यहाँ पर जो रेसिडेंस प्रूफ है यानी कि डोमिसाइल सर्टिफिकेट है, अगर आपके पास है तो आप उसकी जानकारी दे सकते हैं, नहीं तो आप इसको खाली भी छोड़ सकते हैं। बट गाइज अगर आप SC ST OBC है तो आपको कास्ट सर्टिफिकेट की जानकारी देनी अनिवार्य है। तो आप एज प्रूफ में यहाँ पर जानकारी कैसे भरेंगे वो जान लीजिए। अगर आप एज प्रूफ में 10th के सर्टिफिकेट को दे रहे हैं तो आप यहाँ पर इश्यूइंग अथॉरिटी में यूपी बोर्ड लिख देंगे या फिर जिस भी बोर्ड के द्वारा आपने आपकी 10वीं की है उस बोर्ड का नाम आप देंगे। कब आपका 10th का सर्टिफिकेट इशू हुआ है वो डेट आपको यहाँ पर सेलेक्ट करनी है। पहले इस तरह से आपका जो भी ईयर है वो आपको सेलेक्ट करना है, फिर यहाँ से आपका मंथ और उसके बाद में डे। एंड then guys यहाँ पर जो आपका सर्टिफिकेट नंबर है 10th का वो आप यहाँ पर डालेंगे और उसके बाद अपडेट के ऊपर क्लिक करेंगे। और अपडेट के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप अपडेट डिटेल्स के ऊपर दोबारा से क्लिक करेंगे और अब आपकी जानकारी यहाँ पर अपडेट हो चुकी है। अब आपको यहाँ पर रेसिडेंस प्रूफ देना है, तो अगर आपके पास निवास प्रमाण पत्र है तो आप इसकी जानकारी भरिए, नहीं तो आप खाली छोड़ दीजिए। फिर एक कास्ट सर्टिफिकेट, तो कास्ट सर्टिफिकेट आपका किसके द्वारा जारी हुआ है उस अथॉरिटी का नाम आपको यहाँ पर देना है। अभी गाइज आप जो वीडियो में देख सकते हैं ये कास्ट सर्टिफिकेट है यानी कि आपका जाति प्रमाण पत्र है। तो आप यहाँ पर नीचे जहां पर सक्षम अधिकारी दिया है यहीं पर आप देखेंगे सक्षम अधिकारी तहसीलदार। तो इसी अथॉरिटी ने ये सर्टिफिकेट जारी किया है। तो यहाँ पर इस जगह पर जिस भी अथॉरिटी का नाम लिखा है वही अथॉरिटी का नाम आपको यहाँ पर लिखना है। जैसे कि ये जो सर्टिफिकेट है जो कि मैंने आपको अभी वीडियो में दिखाया, ये जारी हुआ है तहसीलदार के द्वारा। तो आप यहाँ पर आपकी अथॉरिटी का नाम देंगे जिस अथॉरिटी ने आपका सर्टिफिकेट जारी किया है। फिर कब ये इशू हुआ है, तो इसमें इशू डेट आप देख सकते हैं 10 जनवरी 2024 है। तो आप यहाँ पर आपकी जो डेट है इशू की सेम वे में इस तरह से सिलेक्ट कर लेंगे। ये सिलेक्ट करने के बाद में आपको यहाँ पर सर्टिफिकेट नंबर देना है। सर्टिफिकेट नंबर कहाँ पर होता है वो आप यहाँ पर देख लीजिए। ये जो प्रमाण पत्र क्रमांक है यही आपका सर्टिफिकेट नंबर है। ये सर्टिफिकेट नंबर आप यहाँ पर फिल करेंगे और अपडेट के ऊपर क्लिक करके इसको भी अपडेट कर देंगे। Now guys, आपके सामने प्रेफरेंशियल क्वालिफिकेशन में दो ऑप्शन है। एक है कि served in the territorial army for a minimum period of 2 year, यानी कि क्या आपने टेरिटोरियल आर्मी के अंदर 2 साल तक सेवा की है, अगर हाँ तो यस, नहीं तो आपको नो ही रहने देना है। क्या आपके पास नेशनल कैडेट कॉर्प्स यानी कि NCC B certificate है, अगर हाँ तो यस, नहीं तो आप नो ही रहने देंगे। एंड इसके बाद आपको आपका एड्रेस वेरीफाई करने के बाद में यहाँ पर टिक करना है और टिक करने के बाद ये वेरिफिकेशन कोड डालना है और सेव एंड प्रोसीड पर क्लिक करना है। अब गाइज आपके सामने यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस आएगा। आपको क्लिक here to पे इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से ओके करना है। ओके करने के बाद आप चूज पेमेंट ऑप्शन में SBI select करेंगे और फिर प्रोसीड फॉर पेमेंट के ऊपर क्लिक करके यहाँ से ओके करेंगे। ओके करने के बाद अगेन आपको प्रोसीड फॉर फी डिपोजिशन इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से ओके कर देना है। ओके करने के बाद में यहाँ पर आपको कोई भी एक माध्यम सेलेक्ट कर लेना जिस माध्यम से आप अपनी एप्लीकेशन फीस जमा करना चाहते हैं। जैसे ही आप यहाँ पर किसी भी माध्यम का इस्तेमाल करके अपनी एप्लीकेशन फीस जमा कर देंगे तो आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। आप अपने फॉर्म का फाइनल प्रिंट आउट ले पाएंगे।